यस, सो Commerce का फाइनल कट ऑफ आपका आ चुका है। जिनका रिजल्ट होना था उनका रिजल्ट हो गया, जिनके लेकिन जिनका रिजल्ट नहीं हुआ उनको ये कट ऑफ देखना बहुत जरूरी है कि अगर आपका रिजल्ट नहीं हुआ तो ठीक है, वो कोई बड़ी बात नहीं, ठीक है, रिजल्ट नहीं होना होना, हर सिक्के के दो पहलू होते, एक जीत और एक हार, ठीक है, जीत नहीं हो पाए लेकिन हार हुआ, कोई बात नहीं, लेकिन हार हुआ तो कितने मार्क्स से हुआ ये जानना बहुत जरूरी है। कई बच्चे एक क्वेश्चन से पीछे रह गए, कई बच्चे दो क्वेश्चन से पीछे रह गए, कई बच्चे चार क्वेश्चन से पीछे रह गए। तो वैसे बच्चे जो बच्चे एक दो तीन चार क्वेश्चन से पीछे रह गए उनको बिल्कुल भी निराश होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अगला जो होगा ना, अगला अगला जो रिजल्ट होगा वो होगा हमारा जून फोर जेआरएफ। क्या होगा अगला रिजल्ट हमारा होगा जून फोर जेआरएफ, क्योंकि सिर्फ एक क्वेश्चन से आप रहे हैं तो वो एक क्वेश्चन की भरपाई आपको अगले एग्जाम में और 20 क्वेश्चन सही करने हैं, और 20 से 25 क्वेश्चन और सही कर दोगे बस आपका जेआरएफ हो जाएगा। तो वो 20 से 25 क्वेश्चन कैसे सही होगा ये आपको देखना पड़ेगा। तो उसके पहले कट ऑफ आपको देखना बहुत जरूरी है कि एक्चुअली में हमारा कट ऑफ गया क्या है। तो कट ऑफ काफी लो गया है। नेट के बारे में अगर मैं बात करूं तो ये हमारा नेट का कट ऑफ है और ये हमारा जेआरएफ का कट ऑफ है। जनरल कैटेगरी में नेट का 160 पर रिजल्ट हुआ है, यानी अगर 80 क्वेश्चन सही है इंक्लूडिंग पेपर वन और पेपर टू तो आप आराम से यहाँ पे नेट क्वालिफाइड कर जाओगे या कर गए होगे। और जिनका भी छूटा है तो वो देखो कितने से छूटा है, आपके स्कोर कार्ड में आपका जो मार्कशीट आया उसमें मार्क्स लिखा हुआ है, तो देखिए कि इस मार्क्स में और आपके मार्क्स में कितना डिफरेंस है और एनालाइज कीजिए कि कहां पर गलती हुई। कुछ ऐसे भी क्वेश्चन थे कि आते हुए रॉन्ग हो गए, कहीं पर तुक्का कुछ और दिमाग कर रहा था, कुछ मतलब अपने वीकनेस पॉइंट को आपको यहाँ पर देखना पड़ेगा। सिर्फ 84 है ना, सिर्फ यहाँ पर 84 बच्चों का ही जेआरएफ हुआ है। उसके बाद ओबीसी में 142 मार्क्स पर हुआ है, ईडब्ल्यूएस 148 मार्क्स पर, एससी 136 मार्क्स पर, एसटी 134 मार्क्स पर और पीडब्ल्यूडी 132 और पीडब्ल्यू की अलग अलग कैटेगरी है सब पे, उस पर अलग अलग आपका रिजल्ट हुआ है। अगर जेआरएफ के बारे में बात करें तो 184 जेआरएफ जो था वो जनरल का कट ऑफ था, 170 ओबीसी का, 174 ईडब्ल्यूएस का, 162 एससी का और 152 एसटी का और 158 और 140 अगेन आपका पीडब्ल्यूडी का। तो ये आपका पूरा का पूरा कट ऑफ रहा है जो कि इस बार आया। इस बार सबसे अच्छी बात क्या है कि इस बार आपको आपका मार्क्स पता चल गया। इस बार कोई परसेंटाइल का झमेला नहीं है कि भाई परसेंटाइल में रिजल्ट कितने हुए हैं कैलकुलेट करें। पहले तो पता ही नहीं चलता था कि एक्चुअली में हमारा कितना मार्क्स हुआ है, कितने मार्क्स से पेपर छूटा है, हम लोग एक अंदाज पर बताते थे। बट अब तो आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा कि ये कट ऑफ चाहिए और आपके कितने मार्क्स पर है ना, और आपके कितने मार्क्स पर रिजल्ट नहीं हुआ ये आपको आराम से समझ में आ गया होगा। तो प्लीज अपना मार्क्स स्कोर देखिए और कितने का डिफरेंस है देखिए, और उसके बाद उस डिफरेंस को कैसे हम लोग मैच कर सकते हो, जून में कैसे जेआरएफ लग सकते हैं, उसके लिए अपनी कमी का और अपने वीकनेस का और स्ट्रेंथ का एक चार्ट बनाइए, एक मैप बनाइए, उसके बाद फिर से स्टडी शुरू कीजिए। और कोई भी डाउट है, कोई भी दिक्कत है, कुछ भी पूछना है, कुछ भी क्वेरी करना है या कुछ सजेशन है, कुछ एडवाइस है, कुछ भी है, तो आप मुझसे डायरेक्ट कम्युनिकेट कर सकते हो मेरे टेलीग्राम पर at the rate priyanka mam testbook, मेरे टेलीग्राम का आईडी है, यहाँ पर आप मैसेज करके मुझसे बात कर सकते हो आराम से, कोई क्वेरी तो पूछ सकते हो। और मेरे जो भी क्लासेस होते हैं डेली आठ बजे होते हैं कॉमर्स के, तो वहां पर आपको यहाँ टेलीग्राम पे कंटिन्यू आपको लिंक भी मिल जाएगा, ठीक है। चलो bye bye, take care, all the very best, bye bye, bye bye, all the very best.